Ravi Sir की पाठशाला में एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है। जैसा कि थंबनेल्स में आपने देखा है कि आज का यह वीडियो बिहार के मानचित्र पर आधारित होगा। साथ ही साथ हम बात करेंगे थोड़ी बहुत बिहार के इतिहास के बारे में, थोड़ा सा राजनीतिक स्थिति के बारे में, और फिर हम लोग चलेंगे बिहार के नक्शा पर, यानी बिहार के मानचित्र से संबंधित जितने भी प्रश्न आने वाले परीक्षा में बन सकते हैं उन सारे प्रश्नों पर डिस्कशन करेंगे, उन सारे प्रश्नों का जवाब हम ढूंढने का प्रयास करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि बिहार के प्राचीन इतिहास के संदर्भ में जब हम बात करते हैं तो हमें महाजनपद काल से शुरू करना होता है। तो जब हम महाजनपद काल की बात करते हैं तो यहाँ तीन महाजनपद आते थे बिहार के अंतर्गत, बेसिकली मगध, अंग महाजनपद और बज्जी। जो बज्जी गणराज्य था जो आज के डेट में वैशाली के आसपास का इलाका है। उसके बाद अंग महाजनपद का जो इलाका है वो वर्तमान में भागलपुर के आसपास का इलाका, और मगध पटना और उसके आसपास के इलाका। वैसे तो मगध साम्राज्य की जो विस्तार देखेंगे हम तो वो लगभग उत्तर भारत के संपूर्ण हिस्से में, अगर हम और पश्चिम की तरफ जाएं तो अफगानिस्तान की तरफ और पूर्व की तरफ या बांग्लादेश और म्यांमार तक फैला हुआ था, और उन सब की राजधानी हुआ करती थी पटना। इसके बाद अगर हम और पीछे चलें तो सारण जिले का जो चिरांद नामक एक जगह है जो कि नवपाषाण युगीन है, तो इसके लिए भी यह जाना जाता है। तो ध्यान रखेंगे सारण जिले का जो चिरांद नाम का जगह है वो काफ़ी प्रसिद्ध रहा है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा बिहार के सारण जिले में, यहाँ आप देख पा रहे हैं ये इलाका सारण जिला कहलाता है, और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यहीं पर एक जगह है चिरांद। इसके बाद अगर हम प्राचीन काल के राजवंशों की बात करें तो हर्यक वंश, नंद वंश और तदुपरांत मौर्य वंश, जिसके प्रमुख शासकों में चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक काफ़ी प्रसिद्ध हुए हैं। उसके बाद जब गुप्त वंश की स्थापना होती है तो भले ही उनकी राजधानी आ, हम आ, देखते हैं कि वो अवंती के अंतर्गत तो उज्जैन के आसपास चला जाता है, लेकिन गुप्त काल में भी बिहार जो है वो विज्ञान, गणित, खगोल विज्ञान, वाणिज्य, धर्म और दर्शन का केंद्र रहा है। तो कुल मिलाकर के बिहार का जो इतिहास है वो काफ़ी गौरवशाली है। मध्यकाल में भी जब आप देखेंगे तो पाल वंश, गहड़वाल वंश और उसके बाद आ, भले ही मध्य युग में जब अफ़गान शासक या तुर्क अफ़गान कहें या फिर गुलाम वंश के शासक या उससे पहले जो सल्तनत काल थे के जितने भी शासक हुए उन्होंने बिहार के विभिन्न क्षेत्रों में अपना आधिपत्य स्थापित करने के लिए प्रयासरत रहे। इस कड़ी में शेर शाह सूरी का नाम भी याद रखेंगे आप लोग। और एक चीज़ जो महत्वपूर्ण है वो मैं बता देता हूँ कि बारह सौ संतानवे ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी ने अपने एक आ, प्रतिनिधि शेख मोहम्मद इस्माइल को भेजा था दरभंगा। आ, मैं आपको बता दूं कि ये दरभंगा है, दरभंगा में भेजा था, लेकिन यहाँ पे राजा चक्र सिंह से उसे पराजित होना पड़ा। इसके अलावा भी बहुत सारी कहानियाँ जुड़ी हुई है मध्यकाल से, और आधुनिक युग का की तो बातें आप सभी जानते ही हैं कि आधुनिक बिहार में हम देखते हैं वहाँ से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह से, जब हम आरा के जगदीशपुर में हम लोग देखेंगे कि कैसे वहाँ पर कुंवर सिंह ने अंग्रेज़ों का सामना किया। तदुपरांत गांधी जी के चंपारण मूवमेंट की हम बात करेंगे, और चंपारण मूवमेंट की शुरुआत माना जाता है कि भा, आधुनिक भारत का जो इतिहास है उसका एक महत्वपूर्ण घटनाक्रम है और गांधी युग का प्रारंभ भी यहीं से माना जाता है। उसके बाद कांग्रेस के महत्वपूर्ण अधिवेशन में एक अधिवेशन पटना का बांकीपुर का अधिवेशन प्रसिद्ध है, फिर एक अधिवेशन गया में हुआ, और इस तरह से बिहार भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में काफ़ी अग्र अग्रणी भूमिका निभाने वाले क्षेत्रों में से था, क्योंकि बंगाल प्रेसिडेंसी से जुड़ा हुआ यह क्षेत्र था। तो स्वाभाविक सी बात है कि भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में बिहार का योगदान जग जाहिर है और यह किसी से छिपी हुई बात नहीं है। तो इस इन्हीं सब भूमिका के बाद हम आगे बढ़ते हैं और वर्तमान परिप्रेक्ष्य में जो बिहार का नक्शा है यह अपने इस स्वरूप को प्राप्त कब किया, इन सब चीज़ों को भी हम थोड़ी बहुत जो है वो एक नज़र ज़रूर इस पर देना चाहेंगे, क्योंकि बिहार का जो वर्तमान स्वरूप है यह प्राप्त किया बिहार ने 15 नवंबर सन 2000 ईस्वी को। 15 नवंबर सन 2000 ईस्वी से पहले बिहार जो था वो झारखंड और बिहार एक हुआ करता था। आप यहाँ देख पा रहे हैं, ये जो इलाका देखते हैं आप, ये पूरा एक था बिहार और झारखंड, जो 15 नवंबर को बिरसा मुंडा के जन्मदिन के अवसर पर ये अलग हुआ। और काफ़ी लंबे समय से झारखंड मुक्ति मोर्चा के द्वारा यह प्रयास किया जा रहा था कि झारखंड नाम का एक अलग राज्य बने और फिर यह राज्य अंततः बना। लेकिन उससे पहले भी हम देखेंगे कि 1936 में जब उड़ीसा नाम से एक नया राज्य बना था तो फिर बिहार का वो विभाजन था। उससे पहले बंगाल के साथ बिहार का विभाजन हुआ था 1912 में। लेकिन इन सब के बीच हम एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखेंगे कि 22 मार्च वह तिथि है जिस दिन बिहार अस्तित्व में आया और वह तिथि 1912 का है जब हम बिहार दिवस के रूप में मनाते हैं। आपको याद होगा सन 2011 में बिहार सरकार ने बिहार दिवस को राजकीय स्तर पर जो है बहुत अच्छे ढंग से मनाया था। गांधी मैदान में एक, एक लंबे समय तक उस पर एक आयोजन भी हुआ था पूरे वर्ष में। तो याद रखेंगे 22 मार्च बिहार दिवस। आइए अब राजनीतिक स्थिति की बात करते हैं। तो अब आपने सबसे पहले जाना कि 1936 में बिहार उड़ीसा से अलग होकर स्वतंत्र राज्य बना और उसके बाद उसका जो अभी का स्वरूप है वो स्वरूप 15 नवंबर सन 2000 ईस्वी को प्राप्त किया, जब हम शेष बिहार के रूप में जानते हैं, जब हमारा खनिज और विभिन्न प्रकार के संपदाओं से युक्त हमारा जो क्षेत्र था झारखंड, वह अलग हो गया और बिहार नाम का एक राज्य बचा जिसकी राजधानी पटना है। इस यहाँ की जो विधानसभा है वो उसमें कुल 243 सीटें हैं, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि यहाँ का जो सदन है वह द्विसदनात्मक है, यानी बिहार में विधान परिषद भी काम कर रहा है और विधानसभा भी। विधान परिषद में कुल 75 सीटें हैं, जबकि विधानसभा में 243। बिल्कुल याद रख लीजिए, बिहार विधानसभा में 243 सीटें हैं। अभी हाल ही में जो है चुनाव हुआ है और आप सभी इन सब चीज़ों से वाकिफ़ हैं, लेकिन जैसे जैसे चुनाव का समय ख़त्म हो जाता है आपके दिमाग में से ये चीज़ें छूटती चली जाएगी, इसलिए बिल्कुल याद रख लीजिए बिहार विधानसभा में 243 सीटें हैं, जबकि बिहार विधान परिषद में 75 सीटें हैं। अब आइए बिहार से कितने सांसद चुन के जाते हैं, तो अगर सीधे यह पूछा जाए कि बिहार से कितने सांसद, तब तो आपको लोकसभा और राज्यसभा दोनों को जोड़ना होगा, लेकिन बाइफर्केट करके पूछता है कितने लोकसभा सीट हैं बिहार में, तो याद रखेंगे यह इसकी संख्या है 40। और कितने राज्यसभा सीटें हैं, तो राज्यसभा की सीटें हैं 16, यानी कुल 16 सदस्य बिहार से राज्यसभा के लिए चयनित होते हैं। अब आइए बिहार के उच्च न्यायालय की बात करते हैं, तो बिहार का उच्च न्यायालय पटना में स्थित है और इसकी स्थापना 1916 में हुई थी। तारीख था 3 फरवरी। 3 फरवरी सन 1916 को बिहार में इसका जो उच्च न्यायालय है उसकी स्थापना पटना में हुई। अब हम लोग इसके भौगोलिक और मानचित्र पर जो कुछ प्रश्न बनते हैं उस पर चर्चा करेंगे। उससे पहले मैं बता दूं कि मानचित्र पर आने से पहले हम इसके अक्षांश और देशांतरीय विस्तार को जानेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं कि भारत के नक्शा पे बिहार जो स्थित है उसको अगर हम इस तरह से एक रेखा खींचें, अगर अक्षांश रेखा खींचें और इस तरह से खींच करके देशांतर खींचें, तो ये जो ग्रिड बनता है इस ग्रिड में हम देखेंगे कि कितने डिग्री अक्षांश से कितने डिग्री अक्षांश तक, यानी कितने डिग्री अक्षांश उत्तरी अक्षांश से कितने डिग्री उत्तरी अक्षांश तक इसका विस्तार है और कितने डिग्री पूर्वी देशांतर से कितने डिग्री पूर्वी देशांतर तक, तक जो है इसका विस्तार है। तो हम जानते हैं कि भारत की स्थिति जहाँ है उसी के भीतर इसकी भी स्थिति होगी। तो इसका जो अक्षांशीय विस्तार है वो है 24 डिग्री 20 मिनट से 27 डिग्री 31 मिनट। 24 डिग्री 20 मिनट, 24 डिग्री 20 मिनट से कितना, 28 डिग्री, 27 डिग्री 31 मिनट। 24 डिग्री बीस, चौबीस डिग्री 20 मिनट से 27 डिग्री 31 मिनट उत्तरी अक्षांश, यानी भारत पूर्णतः उत्तरी अक्षांश में है, उत्तरी गोलार्ध में है, तो इसका जो अक्षांश होगा वो उत्तरी ही होगा। तो बिहार के लिए याद रखेंगे, मैं ये डाटा आपको यहाँ पे स्क्रीन पे लिख के भी दिखा रहा हूँ। तो ये हो गया अक्षांशीय विस्तार। उसके बाद देशांतरीय विस्तार की बात करें तो बिरासी डिग्री उन्नीस मिनट से अट्ठासी डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर इसका विस्तार है। तो ये हो गया। अब हम बिहार के उत्तर से दक्षिण और पूरब से पश्चिम की लंबाई चौड़ाई अगर हम देखें तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका जो उत्तर से दक्षिण और पूरब से पश्चिम का जो लंबाई है, तो यहाँ से यहाँ की बात करें अगर हम, तो आपको मैं बताना चाहूँगा कि ये उत्तर से दक्षिण और पूरब से पश्चिम की जो लंबाई है, ऐसे अगर देखें तो उत्तर से दक्षिण लंबाई याद रखना बहुत आसान है, क्योंकि इसके दोनों लंबाई में एक यूनिक डेटा है। जैसे अगर हम इसका उत्तर से दक्षिण देखें यानी चौड़ाई देखें तो ये लगभग 345 किलोमीटर होता है। अब 345 को याद रखना बहुत आसान है, क्योंकि इसको जब लिखते हैं तो कुछ इस प्रकार लिखते हैं 3 4 5, यानी हम याद रखेंगे कि बिहार की चौड़ाई 3 4 5 किलोमीटर है। आसान है याद करना। वहीं इसकी चौड़ाई जो है वो चार सौ तिरासी किलोमीटर है। अब आप बताइए चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में क्या हुआ था? एक घटना घटी थी जो बिहार से संबंधित है, वो है महात्मा बुद्ध से जुड़ा हुआ तिथि है, जिस दिन महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ था। तारीख था चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व। तो बिहार का जो पूरब से पश्चिम की जो लंबाई है वह है चार सौ तिरासी किलोमीटर। तो दोनों ही जो डेटा है, दोनों ही आंकड़ा जो है वो आपको याद करने में कठिनाई नहीं होगी। अब चौहद्दी की बात करें तो आपके स्क्रीन पर देख रहे होंगे आप कि उत्तर में नेपाल है, दक्षिण में झारखंड है और पूरब में पश्चिम बंगाल और पश्चिम में उत्तर प्रदेश। तो बिहार एक तरफ तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है, वहीं अन्य जो इसके तीन जो क्षेत्र हैं उस उन तीनों क्षेत्रों में ये राज्य से जुड़ा जुड़ा हुआ है। और तीन राज्य कौन-कौन से हैं? उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और झारखंड। अब हम आपको एक और चीज़ बताएंगे, प्रश्न इस तरह से भी आता है कि नेपाल के सीमा से सटे हुए कौन-कौन से जिले हैं। तो नेपाल के सीमा से सटे हुए जिलों की जब हम बात करते हैं तो मैं आपको बता दूं कि नेपाल से सटे हुए जो जिले हैं उसको आप ज़रूर से देख लीजिए। नेपाल से सटे हुए पहले तो पूछा जाता है कितने जिले हैं, तो सबसे पहले बात कि जिलों की संख्या है सात, जिलों की संख्या है सात जो नेपाल से सटे हुए हैं। अब आइए कौन-कौन से जिले हैं, तो वेस्ट चंपारण, ईस्ट चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज। ये सात जिले हैं जो नेपाल से सीमा साझा करते हैं। आइए अब उन जिलों की बात करते हैं जो यूपी के साथ अपनी सीमा साझा करते हैं। तो यूपी के साथ सीमा साझा करने वाले जो जिलों की संख्या है ना, वो है आठ। टोटल आठ जिले हैं जो उत्तर प्रदेश के साथ सीमा साझा करते हैं। कौन-कौन से जिले हैं जल्दी जल्दी कर लें। वेस्ट चंपारण, गोपालगंज, सिवान, सारण, भोजपुर। ये वही सारण है जिसका जिला मुख्यालय छपरा है। भोजपुर, बक्सर, कैमूर और रोहतास। रोहतास का बहुत छोटा सा इलाका जो है वो आ, उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बहुत छोटा इलाका, लेकिन जब संख्या की बात करेंगे तो गोपालगंज यहाँ से आप जोड़ेंगे वेस्ट चंपारण एक, गोपालगंज दो, सिवान तीन, सारण चार, भोजपुर पाँच, बक्सर छः, कैमूर सात और रोहतास आठ। तो कुल आठ जिले हैं जो उत्तर प्रदेश के साथ सीमा साझा करते हैं, याद रखेंगे। अब आइए झारखंड के साथ सीमा साझा करने वाले जिलों का नाम देख लेते हैं। तो झारखंड के साथ जो सीमा साझा करने वाला है वो तो एक है रोहतास, सबसे पश्चिम की तरफ रोहतास, उसके बाद औरंगाबाद, उसके बाद गया, फिर नवादा, फिर जमुई, फिर बांका और भागलपुर और अंत में कटिहार। तो ये कितने जिले हो गए? आठ जिले। रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा, जमुई, बांका, भागलपुर और कटिहार। ये हो गए झारखंड के साथ सीमा सीमा साझा करने वाले। अब एक प्रश्न आता है कि वेस्ट बंगाल के साथ कितने जिले और कौन-कौन से जिले? तो तीन जिले हैं और वे तीन जिले हैं किशनगंज, पूर्णिया और कटिहार। बिल्कुल स्पष्ट कर, कर देता हूं, तीन जिले ही मात्र हैं जो पश्चिम बंगाल से साझा करते हैं सीमा, वह है किशनगंज, पूर्णिया और कटिहार। तो पश्चिम बंगाल के साथ सीमा साझा करने वाले तीन जिले। और एक बार छप्पनवीं से उनसठवीं BPSC की परीक्षा में पूछा गया था कि सबसे पूर्व की तरफ का जिला कौन है, और वहां विकल्प में दिया गया था कटिहार, पूर्णिया, किशनगंज, अररिया। और वहां बहुत सारे लोगों ने गलती की, कुछ लोगों ने ही सही मारा था, क्योंकि लोगों के दिमाग में कुछ ट्रिक दिमाग में घर कर जाता है। लोग क्या ट्रिक मार रहे थे, सबसे पूरब पूर्णिया, सबसे पूरब पूर्णिया। मैं आपको बार बार कहता हूँ, किसी भी फैक्ट को याद करने के लिए ट्रिक का सहारा जितना कम से कम लें उतना बेहतर है। कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए। आप जब नक्शा देखते हैं तो आप कुछ मत कीजिए, अगर आपको सब प्रॉब्लम हो रहा है तो ये स्केल ले लीजिए। अब स्केल से ऐसे लकीर खींचिए और तब देखिए कि कौन सा हिस्सा बाहर की तरफ निकला हुआ है। आप देखेंगे कि किशनगंज का हिस्सा जो है सबसे पूरब की तरफ है, तो सबसे पूरब का जिला है किशनगंज। क्लियर है? पूर्णिया तो बिल्कुल ही नहीं होगा इसका आंसर। तो याद रखिएगा, एक चीज़ मैंने ये भी बीच में बता दिया आप लोगों को। अब आइए हम बात करते हैं कि वैसे कौन से ज़िले हैं। अब चूंकि नदी की बात भी आती है, कभी-कभी बीच-बीच में प्रश्न आता है कि गंगा नदी से रिलेटेड, तो मैं नदी से रिलेटेड क्वेश्चन इस बीच में आपको बता देता हूँ। ये जो मैं लकीर खींच रहा हूँ ना, ये गंगा नदी है जो बिहार के बीचों बीच गुजरती है। और इससे रिलेटेड भी एक प्रश्न आता है कि कितने ऐसे ज़िले हैं जो गंगा के किनारे बसे हुए हैं या जिनकी सीमा गंगा से सटी हुई है, तो इसका उत्तर होता है बारह। अब मैं बता देता हूं कि वे बारह ज़िले कौन-कौन से हैं और वे बारह ज़िले इस प्रकार हैं। मैं आपको बिल्कुल यहाँ पे पॉइंटर के माध्यम से बताना चाहता हूं कि वो ज़िले कौन-कौन से हैं जो गंगा जी से सटे हुए हैं। तो मैं आपको बिल्कुल ही शुरुआत से बताना चाहता हूं। आप देखिए यहाँ पर प्रवेश करती है यहाँ पे बक्सर के पास, सॉरी भोजपुर के पास, और यहाँ पे आप देखेंगे बक्सर को भी टच करती है, भोजपुर, बक्सर, पटना, नीचे की तरफ आइए लखीसराय, मुंगेर, भागलपुर, और फिर ऊपर से जिले जोड़ लीजिए, तीन हो गए, भागलपुर, मुंगेर, लखीसराय, पटना, भोजपुर, बक्सर, ये हो गए छः। ऊपर से आइए फिर सारण, वैशाली, समस्तीपुर का भी कुछ इलाका है, बेगूसराय, खगड़िया और इधर हो गया कटिहार। ये जो कुल 12 जिले हैं यहाँ से गंगा नदी होकर गुजरती है। अब हम लोग बिहार के क्षेत्रफल और इसके जनसंख्या से रिलेटेड कुछ आंकड़ों को देख लेते हैं जो बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है और आप सब के लिए उपयोगी भी साबित होगा। तो इसका जो जनसंख्या है वो है 2011 के आंकड़े के अनुसार देखें तो इसकी जनसंख्या है दस दशमलव तीन आठ करोड़। लेकिन अगर आपके विकल्प में दस दशमलव तीन आठ करोड़ ना रहे, दस दशमलव चार करोड़ रहे तो भी वो सही होगा, उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। चूँकि BPSC परीक्षा में ऑप्शन ई ले रहा है तो अगर आपको एग्जैक्ट डाटा नहीं रहे विकल्प में तो आप ऑप्शन ई के साथ जाएंगे। चलिए अब बात करते हैं लिंगानुपात की। तो बिहार का लिंगानुपात है 916, यानी प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या है 916। लेकिन वहीं पर अगर हम बात करें कि कौन सा जिला सबसे अधिक लिंगानुपात वाला है तो वह है गोपालगंज, जिसका लिंगानुपात है 1021। इसी प्रकार से साक्षरता दर की बात करते हैं तो बिहार की साक्षरता दर भारत में सबसे कम है। न्यूनतम साक्षरता वाला राज्य है बिहार, जहां पे 63.82% लोग ही शिक्षित हैं, मतलब तिरसठ दशमलव आठ दो प्रतिशत लोग शिक्षित हैं। जिसमें पुरुषों की साक्षरता दर देखें तो राउंड ऑफ में देखें तो तिहत्तर प्रतिशत है, लेकिन इसको पॉइंट के बाद भी याद रख लें तिहत्तर दशमलव तीन नौ प्रतिशत, और महिलाओं की जो साक्षरता दर है वो तिरपन दशमलव तीन तीन प्रतिशत है। तो ध्यान रखेंगे साक्षरता दर, लिंगानुपात और जनसंख्या से रिलेटेड जो बेसिक चीज़ें हैं वो यही सब है कि जनसंख्या कितनी है, लिंगानुपात क्या है, सबसे अधिक लिंगानुपात कहाँ का है, सबसे कम कहाँ का है, सबसे कम मुंगेर का है। ध्यान रखेंगे सबसे कम लिंगानुपात मुंगेर का है। और जनसंख्या घनत्व के मामले में देखें तो बिहार देश का सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है। 2011 की जनगणना से पहले सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य पश्चिम बंगाल हुआ करता था, लेकिन वर्तमान में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य बिहार है। और 2011 की जनगणना के अनुसार देखें तो प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करने वाले लोगों की संख्या थी 1102। आप सब जानते हैं कि प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करने वाले लोगों की संख्या को ही किसी क्षेत्र विशेष की जनसंख्या घनत्व के नाम से जानते हैं। तो भारत में पहले स्थान पे है जनसंख्या घनत्व के मामले में बिहार। ठीक है, हमने बताया था कि राजनीतिक रूप से भी आप देखेंगे बिहार को, तो मैं आपको बता दूं कि बिहार में जो प्रमंडलों की संख्या है वो 9 है, यानी कि ये आपको ये मैप आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, इस मैप में जो भी अलग-अलग कलर्स से आपको यहाँ डिनोट किया गया, सारे कलर्स अपने अपने आप में जो है वो एक प्रमंडल को दिखाते हैं। और बिहार में कुल 9 प्रमंडल हैं। और जिलों की संख्या की बात करें तो बिहार में कुल 38 जिले हैं।
कुल अड़तीस ज़िले हैं और वो उन ज़िलों का जो मैप अभी आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, ये ज़िले का मैप है जिसमें अड़तीस ज़िले हैं और सबसे लेटेस्ट ज़िला जो बना था वो था अरवल। ये जहानाबाद से अलग हटके एक ज़िला बना था अरवल। वैसे आपको बता दें कि बिहार में 1972 में बहुत सारे ज़िले बने थे, जिस कड़ी में दरभंगा, मधुबनी, समस्तीपुर, उधर औरंगाबाद, बक्सर, कैमूर जैसे ज़िले उन्नीस सौ बहत्तर में, बहत्तर तिहत्तर के दौरान बने थे। तो कुल अभी वर्तमान में 2020 की बात करें अगर, तो वर्तमान में बिहार में 38 ज़िले हैं और इन्हीं 38 ज़िलों के आधार पे कुल 9 प्रमंडल हैं, जिस प्रमंडल में आप देखेंगे कि तिरहुत प्रमंडल, दरभंगा प्रमंडल, कोसी प्रमंडल, उसके बाद मगध प्रमंडल, पटना प्रमंडल, गया प्रमंडल और इस तरह से कुल 9 प्रमंडल हैं जिसकी सूची आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। इसी तरह से हम आगे बढ़ें तो देखेंगे कि 101 अनुमंडल है। अनुमंडल का मतलब होता है सब डिवीजन। जैसे कि अगर आप BPSC में चयनित होंगे और अगर आप एसडीएम बनते हैं या डीएसपी बनते हैं तो आपको एक अनुमंडल का प्रभार मिलेगा, यानी अनुमंडल जो है वो कई प्रखंडों को मिलाकर बनता है। तो कुल 101 अनुमंडल है और एक ज़िले में दो या तीन या उससे अधिक अनुमंडल हो सकते हैं, सब डिवीजन। उसके बाद ब्लॉक्स की बात करें तो टोटल 534 ब्लॉक हैं बिहार में, यानी बिहार में कुल 534 प्रखंड हैं। यानी इस हिसाब से देखें तो 534 प्रखंड विकास पदाधिकारी होंगे, 534 सीओ होंगे। इस तरह से ध्यान रखेंगे कि बिहार में, अब फिर एक क्रोनोलॉजी देख लीजिए, 9 प्रमंडल हैं, 38 ज़िले हैं, 101 अनुमंडल है और 534 प्रखंड हैं। इसके अलावे अगर हम पंचायतों की बात करें तो चौरासी सौ इकहत्तर पंचायतें हैं, पैंतालीस हज़ार से भी अधिक गांव हैं। तो ये सूची आप ज़रूर याद रखें, ज़रूरी नहीं इसको रट लेना है, बल्कि दिमाग में रखना है, क्योंकि इससे रिलेटेड प्रश्न भी छोटी-मोटी परीक्षाओं में आते रहते हैं। अब आइए हम राजमार्ग की भी बात कर लेते हैं। तो बिहार में एनएच की जो कुल लंबाई है, अगर हम 2019 का जो रिपोर्ट देखते हैं तो उस हिसाब से बिहार में कुल राष्ट्रीय राजमार्ग की जो लंबाई है वो तिरपन सौ अंठावन किलोमीटर है। ध्यान देंगे, तिरपन सौ अंठावन किलोमीटर लंबाई में बिहार में राष्ट्रीय राजमार्ग यानी एनएच फैला हुआ है। ये प्रश्न भी एक बार BPSC ने शायद बासठवीं की परीक्षा में, बासठवीं BPSC में पूछा भी था कि राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई कितनी है। उस समय का आंकड़ा अभी के आंकड़े में डिफरेंस है, तो हो सकता है कि नया आंकड़ा ले, तो उसमें आप याद रखेंगे तिरपन सौ अंठावन किलोमीटर। मैं आपको बता दूं कि ये जो पूरा वीडियो शूट हो रहा है बिल्कुल एक टेक में शूट हो रहा है, एक, एकदम लाइव की तरह शूट हो रहा है, इसमें कहीं कोई जो है वो कट नहीं किया गया है, कहीं से कोई एडिटिंग नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपको समझाने के लिए इसमें विजुअल्स जोड़े गए हैं। इसलिए आप बीच में अगर कुछ ऐसी बातें मुंह से निकले जो कि कन्फ्यूजन वाला है तो आप ज़रूर से आप कमेंट करें ताकि मैं उसको आपको सुधार दूं। साथ ही साथ टेलीग्राम का भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप जुड़िए Ravi Sir के पाठशाला से और अपने कन्फ्यूजन को दूर कीजिए, क्योंकि बिहार से संबंधित जो परीक्षाएं हैं उसमें ये सारे तथ्य बहुत महत्वपूर्ण होने वाले हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, हम बात करेंगे बिहार से गुजरने वाले प्रमुख एनएच की। तो प्रमुख एनएच है एनएच दो, एनएच उन्नीस, एनएच अट्ठाईस, एनएच तीस, एनएच इकतीस और एनएच संतावन। इसके अलावा भी बहुत सारे एनएच हैं जिसकी सूची आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो इन सारे एनएच यानी नेशनल हाईवेज को जरूर याद रखिएगा। आपको एक और बात बता देते हैं, महात्मा गांधी सेतु एनएच उन्नीस पर अवस्थित है। महात्मा गांधी सेतु एनएच उन्नीस पर अवस्थित है। तो इतनी सारी जानकारी के बाद हम अब चलते चलते एक चीज़ देख लेते हैं कि बिहार की जो भाषा है वो कौन-कौन सी है, यानी कौन सी प्रमुख भाषा है और कौन सी अन्य भाषाएं हैं जो यहाँ पर बोली जाती है प्रमुखता से। तो सबसे पहली बात कि हम अभी जिस भाषा में बात कर रहे हैं वो सबसे अधिक बोली जाती है, यानी हिंदी। हिंदी के बाद आता है उर्दू और इसके बाद हम देखेंगे मैथिली, भोजपुरी, अंगिका, मगही और बज्जिका। बिहार के अलग-अलग क्षेत्रों में इसके इसे बोलने वाले लोग निवास करते हैं। तो बिहार से संबंधित इतनी जानकारी आपके लिए पर्याप्त है। आप अगर चाहें तो इससे अधिक जानकारी के लिए और भी पुस्तकें मार्केट में मौजूद हैं, लेकिन जो लाइव क्लास, जो वीडियो होता है, जो ऑडियो होता है, जो विजुअल होता है, उससे आप बेहतर ढंग से समझते हैं बनिस्पत कि आप पुस्तकों का अध्ययन करें। पुस्तकों के अध्ययन में आप बोर हो जाएंगे, आपको लंबे समय तक चीज़ों को याद करने में कठिनाई होगी। इसलिए मैंने उन सारे तथ्यों को इसमें समावेश करने का प्रयास किया है। आने वाले परीक्षाओं में बिहार से संबंधित प्रश्न अब आपसे नहीं छूटेंगे, इसका मैं दावा तो नहीं करता हूं, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपको ज़रूर संतुष्टि मिलेगी कि बिहार से संबंधित बहुत सारी बातें अब आप जान चुके हैं। तो मुझे लगता है कि यह वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी होने वाला है। आप अगर इस वीडियो को देख रहे हैं और आप, अगर आपको लगता है कि यह वीडियो आपके लिए उपयोगी है तो अपने मित्रों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और Ravi Sir के पाठशाला नाम के इस Youtube Channel को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाला वीडियो आपको समय पर मिल जाए। तो इन्हीं सब बातों के साथ आज के इस वीडियो से विदा चाहता हूं। नमस्कार, जय हिंद।